और आपने जब मौका मिला है अर्मान मलीक को घर से बाहर करने का ये मौका आपने एक दम छोड़ा नहीं है एक बाद बाहर आने दीजे जनाब अर्मान मलीक बताते हैं कि किसके कितने प्रशंसक है इतना percentage votes बतना इतने लोग कह रहे हैं कि नहीं भाई इसको तो भगाओ अर्मान मलीक को कोई फॉर्मल्टी नहीं कुछ भी नहीं और नाम भी नहीं बताऊंगा आप जानती है चैनल कौन सा है ये भी आप जानते हैं लेकि मैं बिल्कुल आपको नहीं जानता था कि आप इतने निर्दई हैं आप सभी लोग खास कर डिग बॉस से रिलेटिव लोग जो देख रहे हैं कि आप लोग इतने निर्दई हैं शीवानी से रिलेटिव लोग आप लोग इतने निलताई हैं। शीवानी की दोस्त विसाल को समर्थन करने वाले लोग, क्या करते हैं आप लोग? वाकई दुस्मनी का बदला कैसे ले रहा है वो आप से सीखना चाहिए। आप जिसे दर्ष को सीखना चाहिए, सीवानी के समर्थ को सीखना चाहिए। उत्ते प्रदेश में एक टर्म है धोबी पच्छार जिसको पहलवानी में यूज किया जाता है। आप लोगों ने उसी टर्म्स का यूज करते हुए क्या गजब का धोवी पच्छार मारा है भाई। बहुत गजब का मारा है। मौके पर जो चौका मारने की आदत है, वो आप लोगों की है। मैं समझ गया इस चीज को, क्यों कह रहा हूँ मैं और किसके लिए कह रहा हूँ आप लोग भी अचंबित होंगे और मैं समझ रहूं आप लोग अचंबित होंगे। आप के प्रिये शिवानी कुमारी को बाहर निकला जाता है। आपके पेशिवानिक मारी के दोष्ट विशाल को बाहर निकला जाता है विशाल तो विचारा वहाँ पर मार भी खायाता है थपड़ भी खायाता है तो बदला लेने की जो समय था घड़ी थी शायद आप उसका इंतजार करने है और आपने जब मौका मिला है अर्मान मलिक को घर से बाहर करने का यह मौका आपने एकड़म छोड़ा नहीं तो उन्हों हाथ से आपने इस मौके को ग्रैप किया और इतने बेदर्द तरिके से आप लोगोंने वोटिंग की है कि अर्मान मलिक को अगर वाकई बिग बॉस के अंदर थोड़ी से भी नयतिकता है थोड़ा सा भी मतलब इमानदारी है तो अर्मान मलिक को अब घर में कोई रोक नहीं सकता है यह सिर्फ क्या है शिवानी को बाहर जाने के आख्रोशने विशाल के बाहर जाने के आख्रोशने खासकर शिवानी को क्योंकि अर्मान मलिक शिवानी को जिस तरीके से अभध्र बोलते थे उसका उसकी वाइप से जिस तरीके से रडवीर सौरी से जो मन मुटाओ वाद विवाद होता रहा तो लोगों के मन में गुस्टा था खासका मेरे मन में भी रडवीर सौरी को लेके बहुत गुस्टा था इतना नादान भी मस्त समझो, बिल्कुल बेकूफ, मतलब गाउं की गमार, वो जब बार-बार अर्विट सौली है कहता था, कि भैस होगी वहाँ पर, ये तो अर्मान मलीक मौश देता था, तो वो मुझे लगता है कि वो 30 आपके अंदर थी, कि अर्मान मलीक को एक बार वोट है, वो वोटिंग के मार्ध्यम से दिखाया जाएगा, आप लोगों ने वो दिखाया, जम के दिखाया, चार लोग नॉमिनेट थे, अर्मान मलीक, लोकेश कटारिया, साइकेतन और सना मक्भूल, इन चार लोगों में इस बार का वोटिंग पैटन सेम घर की वोटिंग जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे, वो बाहर हो जाएगा, तो आपने कोई कसर नहीं छोड़ी, पूरी वोटिंग का जो परसेंटेज है, अर्मान मलीक को 84 से 85 परसेंट के बीच में वोट मिलता है, अर्मान मलीक पूरे वोटों में मतलब है, जितनी वी वोटिंग वोटिं के बेजिती का, खूब बदला लिया, विशाल की बेजिती का, बतलब अर्मान को बाहर निकालने के लिए बहुत से लोगों ने अभी तक जो जियो सिनेमा का एफ है न, वो अनिस्टॉल नहीं किया था, तो वो आप लोग है शायद कि मुझे शिवानी का बदला लेना था, इस बज़े से मुझे अनिस्टॉल नहीं करना है, मैं अर्मान को बाहर निकालके रहूंगी, रहूंगा या रहूंगी, कत्का को बाहर निकालके रहूंगा या रहूंगी, और रभीर शौरी को भी हराएंगे, उसको जीतने नहीं देंगे, शायद यह आपके मन में, मनसा हो इसलिए अभी तक आप भी बहुत देख रहे हैं और अपना बदला लेने के लिए देख रहे हैं लोकेश का टारिया और सरना मक्बूल भी बहुत देखने की वजए हो सकती है क्योंकि कुछ तो सिफ्ट होता ही है थोड़ा लेकिन भाई सलाम है आप लोगों को आप जिस तरीक चाहिए क्रितका मली को घर से बाहर होना चाहिए उनके लिए गुट न्यूज चल दी आने वाली हो सकता है जब तर मेरा वीडियो पड़े तब तकी न्यूज आजाए कि अर्मान मलीक इवेक्टेट और कुछ पिसनों के बाद न्यूज आ जाए कि तरितका मलीक इवेक्टे तो दोस्तों जिन्होंने अनिस्टॉल नहीं किया था वो प्लीज लिखके बताया वो किसके समर्थक थे और इसलिए अर्मान मलीक को वोट किया सनमक्बूल के थे कटारिया के थे शिवानी के थे या विशाल के थे उन्होंने अर्मान मलीक को निकालने के लिए वोट किया अर्मान मलीक को उसकी भाशा में ही आप लोगों ने समझाया एक तरीके से वोटिंग की भाशा में जो कहता था ना कि आपस में वोट कर लेंगे यह हो जाएगा तो शिवानी को जिस तरह किसे बाहर निकाला था आप लोगों के मन मों टीस थी आप लोगों ने वही करके दिखाया और उसको घर से बाहर लगबग निकाल दिया है बिग बॉस अगर कोई चाल नहीं करते हैं तो लगबग वो बाहर है तो दोस्तों आपने अपना एक पर तो पूरा कर लिया होगा मेरे ख्याल से बद दूसरा कौन सा है करत का है साहिकेतन यह रडविर्श और ही किसको आप बाहर निकालना चाहते है क्योंकि अगली वाल लगबग सभी नॉमनेट होगे सब नॉमनेट हो जाएंगे उसमें से किसी एक को बाहर निकाला जाएगा और अब मैं भी यह देखता हूँ कि आपका आप्रोस किस प्रतिभागी के ऊपर तूठता है मैं भी यह समझने की कोशिश करूँगा क्योंकि भाई आपका गुस्ता अल्टिमेट है शिवानी के दर्सकों आपका गुस्ता दो बहुत अल्टिमेट है और विशाल भी इसमें विशाल के दर्सक भी शामिल होंगे कटारिया के भी होंगे इसा नमगूल के भी लेकिन भाई आप लोग कर क्या रहे हो कटारिया दूसरी नमबर दे पहुँच गया था लेकिन हाँ आपने इतना नहीं दिया इतना नहीं दिया लेकिन थोड़ा सा डर यह है कि कहीं डबल एलिमिनेशन ना हो जाए तो इसमें कटारिया बहा हो जाए वैसे लेकिन यह होगा नहीं फिर से एक नॉमिनेशन होगा सभी नॉमिनेट किये जाएंगे इसके बाद फिर आपके पास फिर एक मौका होगा जैसे कहते हैं न कि वैलेट पेपर से वोट होना चाहिए तो हम वोट दे के किसी को हटाएंगे उसी तरीके से आपने दिखाया है कि अर्मान मलीक बहुत मन कर रहा था ना मीडिया के बाद आने के बाद मीडिया में जब अभी कोशन हुए तो दोनों रो रहे थे बहुत मन था उनका घर जाने का तो आपने अर्मान मलीक को घर फेज दिया है हो सकता है क्रितका मलिक रहे है क्योंकि अर्मान मलिक की फेवरेट है पायल मलिक क्रितका मलिक जब साथ में थे तो उन्होंने कहा था क्रितका मलिक जी ने तो अर्मान मलिक को वैसे भी इतना ने था तो आपने बहुत दिन उन्हें खिलाया अब अर्मान मलिक को बाहर जाने का समय लगबग आ गया है, हो सकता है कि कल आपको अर्मान मलिक बिग पॉस में ना दिखें, कृतका दिखेंगी फिर से आपके पास एक मौका हो क्योंकि इस बार कृतका तो थी नहीं तो आपके पास मौका नहीं था अभी कृतिका होगी, जड़ीई सौली होगा, सहय केतन होगा, फिल से आप मुगु स्था दिखाने का मौका मिलेगा, अपने पसंद्रा प्रतिभागी को बाहर करने का जो रास्ता इन लोगोंने दिखाया है, आप उनके पसलिंद्य प्रत्रागी को बाहर करने का नास्ता वोटिंग के माध्यम से खोज रहे है तो दोस्तों आपको ये ख़बर कैसे लगी आपने गूड नीज थी आप किसके समर्थक है जी लिख कर दिएगा आप किसको जिताना चाहते हैं तो अभी एक नेक्स्ट वीडियो आने वाला है शायद उसमें आपके कमेंट वो आपका नाम हो मैंने बहुत से नाम पढ़े हुए है तो प्लीज कमेंट कीजएगा कल एक वीडियो और लाओंगा अपने दर्शों के लिए और हो सकता है कल मैं आपसे लाइप के जुड़ूँ बात करूँ आपको भी जुड़ूँगा और बात करूँगा तब तक के लिए शुक्रिया हमें सुनने के लिए हमें समय देने के लिए बहुत बहुत थन्दवार आपका